Welcome to next exam. आज है 22 February 2022 और 22 February 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। भाषाई और सांस्कृतिक विविधता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए हर साल 21 फरवरी को ये अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो कल ही मैंने आपको बताया था कि 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया, 19 फरवरी को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया गया, 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस मनाया गया, 14 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस मनाया गया, 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया गया, 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया गया, 11 फरवरी को विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया, 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस और राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस मनाया गया, 8 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया गया, 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया, 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया और 1 फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड का स्थापना दिवस मनाया गया। अच्छा, इस बार चाइनीज न्यू ईयर भी 1 फरवरी को मनाया गया है। तो ये अभी तक फरवरी के इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ICC T20 international team ranking में कौन शीर्ष पर पहुंचा है? तो अभी ICC T20 international team ranking में अपना देश भारत टॉप पर पहुंच गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इंडिया फर्स्ट पे पहुंच गया है, सेकंड पे है इंग्लैंड और थर्ड पे है पाकिस्तान। अब आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। कौन है? ग्रेग बार्कले। अच्छा, इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। कौन है? जियोफ एलार्डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार के मुख्यमंत्री ने तुंगभद्रा नदी की आरती का ऐलान किया है? तो अभी कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने तुंगभद्रा नदी की आरती का ऐलान किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जैसे बनारस के घाट पे आरती होती है, उसी तरह तुंगभद्रा नदी की आरती का ऐलान किया है कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई ने। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बैंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी पर्याय महोत्सव कर्नाटक में मनाया गया। कर्नाटक राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडरों के लिए पुलिस में आरक्षण की घोषणा की है। जोग जलप्रपात की जीर्णोद्धार का निर्णय कर्नाटक में लिया गया। विश्व प्रसिद्ध मैसूर दशहरा उत्सव कर्नाटक में मनाया गया। दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कर्नाटक के हुबली में बना है। कर्नाटक में अलमाटी बांध है, ये कृष्णा नदी पर है, और कृष्ण राज सागर बांध है, ये कावेरी नदी पर है। कर्नाटक की पहाड़ियों पर 12 साल के बाद नील कुरंजी के फूल खिले हैं। कर्नाटक अभी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में टॉप पर रहा। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक, इसमें कर्नाटक टॉप पर रहा। कर्नाटक में एक गांव है मट्टूर, ये अभी प्रेजेंट टाइम पे इकलौता ऐसा गांव है जहां संस्कृत बोली जाती है। ये कर्नाटक के शिमोगा जिले में पड़ता है। कर्नाटक में यक्षगढ़ और डोलू कुनीता, यक्षगढ़ और डोलू कुनीता, ये दो डांस फेमस हैं। कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और Kudremukha national park. Next question है, हाल ही में 20 फरवरी को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो अभी मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, इन दोनों ने 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। दोनों ने ही अपना 36वां स्थापना दिवस मनाया है। मिजोरम भारत का 23वां राज्य बना था और अरुणाचल भारत का 24वां राज्य बना था। इस तरह दोनों ने अभी अपना 36वां स्थापना दिवस 20 फरवरी को मनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रताप बोरदोलोई का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो प्रताप बोरदोलोई ये एक पत्रकार थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक प्रतिष्ठित पत्रकार थे प्रताप बोरदोलोई, इनका अभी निधन हो गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुरून इंडिया वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत के करोड़पति परिवारों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो अभी हुरून इंडिया वेल्थ रिपोर्ट आई है, इसके अकॉर्डिंग 2021 में भारत के करोड़पति परिवारों में 11% की वृद्धि हुई है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने देश भर में 1000 से अधिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए हैं? तो अभी आईओसीएल ने पूरे देश में 1000 से अधिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1959 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में किसने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता है? तो अभी शेरशाह ने इस बार के Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड शेरशाह ने जीता, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रणवीर सिंह को मिला है और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? कृति सेनन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर पर बेस्ड बुक है, अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन, इसे उमा दास गुप्ता ने लिखा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन, इसे उमा दास ने लिखा है। अब अभी कल मैंने आपको बताया था अ नेशन टू प्रोटेक्ट, ये बुक लिखी है प्रियम गांधी मोदी ने। एक ये बुक थी a little boy of India, इसे रस्किन बॉन्ड ने लिखा। एक ये बुक थी इंडोमिटेबल, इसे अरुंधति भट्टाचार्य ने लिखा। एक ये बुक थी ममता बियॉन्ड 2021, इसे जयंत घोष ने लिखा था। एक ये बुक थी गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse his idea of India, इसे धीरेन्द्र के झा ने लिखा। एक ये बुक है बैचलर डैड, इसे तुषार कपूर ने लिखा। एक ये बुक है India's ancient legacy of wellness, इसे डॉक्टर रेखा चौधरी ने लिखा है। एक ये बुक है मॉडर्न इंडिया, इसे पूनम दलाल दहिया ने लिखा। एक ये बुक है प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडितरी, इसे डॉक्टर शशि थरूर ने लिखा। एक ये बुक है how the earth got its beauty, इसे सुधा मूर्ति ने लिखा है। एक ये बुक है orienting an Indian in Japan, इसे पल्लवी अय्यर ने लिखा।
एक ये बुक है the spirit of cricket in India, इसे स्टीव वॉ ने लिखा। और एक ये बुक है द एंड गेम, ये एक उपन्यास है, इसे हुसैन जैदी ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार किसे मिला है? तो कोल इंडिया को अभी भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये कोल इंडिया को मिला है, तो कोल इंडिया की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? कोलकाता में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? प्रमोद अग्रवाल। कौन है? प्रमोद अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं मनिका बत्रा, इन्हें अभी एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अभी एक गेम है एट टू थ्री, इसके ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान बने हैं। अभी उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बने थे अक्षय कुमार। एक ही मेडिसिन की कंपनी है मेडीवडी, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे अमिताभ बच्चन। शूज की कंपनी है वाटा, इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी थी दिशा पटानी। एक ये गेम है गेम्स 24/7, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने Hrithik Roshan. Plant based meat company है गुड डॉट, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे नीरज चोपड़ा। और हुंडई मोटर इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बने थी अदिति अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पोलियो उन्मूलन के प्रयासों के लिए हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से सम्मानित किया गया? तो माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं बिल गेट्स। इन्होंने पाकिस्तान में पोलियो के उन्मूलन के लिए कई सारे काम किए, इसी वजह से इनको पाकिस्तान में हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान ये पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान है। पहला कौन सा है? निशान ए पाकिस्तान, और ये पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान है हिलाल ए पाकिस्तान। इससे अभी बिल गेट्स को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फ्रांस ने 9 साल बाद किस देश से सैन्य वापसी की घोषणा की? तो अभी फ्रांस ने 9 साल के बाद माली से सैन्य वापसी की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब माली, तो माली की कैपिटल क्या है? बमाको। माली की करेंसी क्या है? West African franc. और माली की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आशिमी गोइटा। कौन है? आशिमी गोइटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो अभी आईआईटी रुड़की ने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को किसने शुरू किया है? तो अभी शिक्षा मंत्रालय ने वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब शिक्षा मंत्रालय ने शुरू किया तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में महाराष्ट्र के नए डीजीपी कौन बने हैं? तो अभी रजनी सेठ महाराष्ट्र के नए डीजीपी बने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.